हालो दोस्तो, मेरा एक दोस्त था जिसने रिसेंटली अपनी रेजुएशन पूरी की है, पूरी तो करी बट अब वो जॉब सर्च कर रहा था जब मैं उससे मिला तब लगभग उसको 6-7 मैने हो गए तक रेजुएशन करके और उसने बतया कि अब तक उसने 6-7 इंटर्व्यू दिये है और वो हर इंटर्व्यू में रिजेक्ट हुआ है ये सुनके मैं एकदम चोक गया, मैंने कहा ऐसे कैसे, क्योंकि मैं भी एक अंडर्रजुएट हूँ और मेरे हमेशा से ही आवरेज पॉसेंटेज आये है, पर बात करें अगर मेरे दोस्त की, तो वो हमेशा से ही पड़ाई में होशियार था almost हमेशा उसके 90% से ज़ादा percentage रहते थे इवन कॉलेज में भी उसने almost 9 pointer लिया है हर साल मैंने बड़ी curiosity से पूछा कि तुम तो इतने होशियार हो graduation भी अच्छा percentage से पास आउट की है तुमने फिर ऐसा क्यूँ और जब इस सवाल का उसने जवाब दिया तो मैं एकदम हक्का बक्का हो गया इस बात को सुनकर मेरे पास भी बोलने के लिए कुछ नहीं बचा था आप लोग guess कर सकते हो कि वो चीज क्या है वो चीज थी lack of social skills इस टॉपिक के deep में गुसने से पहले मैं आपको कुछ बात ही बताता हू As per the latest census 30 lakh Indians जो है वो graduate होते है per year जिसमें अगर engineers की ही बात करे तो 80% graduates in India unemployed होते है कईयों को तो forcefully ऐसा काम करना पड़ता है जो कि उनकी engineering field से belong भी नहीं करता तो अगर इतने लोगों को job नहीं मिल रही काम नहीं मिल रहा तो इसका responsible कौन है आपकी हिसाब से मेरे हिसाब से तो यह schools है क्योंकि बचपन से ही school में हमें social skills के बारे में कुछ नहीं बताया जाता और जो चीज़े आप school में पढ़ते हो वो almost just 40% आपके career में आपको काम आता है और major 60% stake होता है social skills का जैसे communication skills है public speaking skills, leadership skills, listening skills या फिर networking etc. ये topics ऐसे हैं तो मैंने अपने social skills develop करने में कई साल बिता दिये आज भी मैं उसे develop करने में लगा हूँ पर ये चीज़ मैंने school से नहीं सिखी मैंने ये चीज़ सिखी है internet से, books से हम लोग इतने लखी है कि हम एक golden age of information में है जहां हमें easily सारी information available होती है तो वो एक चीज़ मुझे लगी कि school में नहीं बताई जाती वो social skills है तो अगर आप लोगों को लगता है कि मैंने social skills पे भी जादा से जादा वीडियोस बनानी चाहिए तो मुझे नीचे comments में बताईए कि क्या आप social skills पे वीडियोस देखना पसंद करोगे अगर मुझे नीचे comments में दिखता है कि हाँ आपको ये सही में चाहिए है तो जरूर मैं इस topic पे वीडियोस बनाऊंगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो like, share और comment करना ना भूलिएगा At the end, thank you for watching